वेलकम है आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ लेटेस्ट और कुछ जरूरी क्रिप्टो करेंसी न्यूज और अफडेट्स के बारे में शुरुवात करेंगे शिबा इनू से और शिबा इनू शिबा फेस्ट टू टेक ओवर मिशिगन तो यहा शिबा इनू को एक जो शिबा फेस्टी में तो एक बहुत बड़ी बात है कि 2023 में शिबा इनू फैस्टी में ये कोई शिबा इनू का कई आप एक बहुत बड़ी अनॉस्मेंट है and the must gone height city council has keenly interested in the Shiba Inu community and the council interest is attributed to the effort of कही न कहीं अगर हम देखे तो काफी बड़ी बात है ठीक है इसके अंदर जो city है जो यह city है जहां पर यह होगा Michigan के अंदर तो the city council is considering legal requirements to accept Shiba Inu and other crypto as payment तो Shiba Inu को as a payment accept करने की भी यहां पर जो है कुछ चीज़ें चल रही है और Shiba Inu expansion in Michigan ठीक है तो यह बहुत बड़ी बात है कि Shiba Inu का जो festival है वो आपको जल्दी देखने को मिलेगा 2023 के अंदर जितने भी Shiba Inu fans है और हो सकता है उससे पहले अगर Shiba Inu में एक अच्छा खासा pump आता है तो यह festival कहीं न कहीं वो कहते है न और भी ज्यदा खुशी वाला होगा happiness वाला होगा क्योंकि Shiba Inu का अगर इससे पहले एक बड़ा pump आता है तो ठीक है वो तो डिपेंड करता है मार्किट किस तरफ चलेगा और Shiba Inu किस तरफ चलेगा और सब चीजें हम आपको अपडेट करते ही रहते हैं तो त्यार हो जाईए Shiba Inu के फेस्टिवल के लिए नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है Baby Doge Coin की तरफ से कुछ अपडेट्स हैं आपको पता है Baby Doge Swap Market में लाइव हो चुका है और यहां पर आप देखेंगे Meta spent 10 billion dollar on their Metaverse in 2021 and this is what Zuck posted today ठीक है तो Mark Zuckerberg भी Metaverse को लेके कहीं न कहीं काफी ज़्यदा serious है लेकिन एक जो tweet है वो है Certiq को लेके और Certiq Public Service Announcement Certiq Security Leader Board ठीक है एक तरह से Certiq We have a God of Baby Dogecoin and Certiq AMA this Thursday in our Discord server ठीक है तो एक AMA session होने वाला Discord के उपर ठीक है Discord AMA with Baby Dogecoin और 18 अगस्त को यह AMA session होने वाला है तो यह कुछ इसकी timing है 3 PM EST और 7 PM UTC ठीक है आज ही जो है AT अगस्त है Next Update की बात करें तो वो है Keto X की तरफ से जी हाँ अगर आप देखेंगे यहाँ पर Keto X और Thrilled एक tweet है Keto X का Thrilled to announce Baby Dogecoin listing on Keto X at the end of this month तो कहीं न कहीं August के end में जो Keto X exchange है उसके उपर जल्दी list हो जाएगा Baby Dogecoin एक नई listing Baby Dogecoin का wait कर रही है इस महीने के end में और Baby Dogecoin coming soon Keto X ठीक है तो एक नई listing के लिए तयार रहें Baby Dogecoin की नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है North Korea की तरफ से और North Korean hackers have looted 1 billion dollar from DeFi protocols this year तो यह जो अपडेट है वो है North Korea hackers को लेके और उन्होंने जो है North Korean hackers की अगर बात कर लें तो एक billion dollar की जो loot है वो यहाँ पर उन्होंने की है from DeFi protocols ठीक है तो जिस तरह से hacking इस साल हुई है काफी जैदा प्रोजेक्ट्स पे निशाना यहाँ पे लगा है ठीक है hacking का recently Solana के wallets hack हुए ठीक है और काफी जदा hacking को लेके यहाँ पर इस साल काफी activities हुई है ठीक है तो अगर हम देखे hacking group affiliated with North Korea are responsible for much of the theft occurring decentralized finance DeFi protocols और यहाँ पर the market intelligence firm says that hacker link to the isolated country have stolen a billion dollars from DeFi protocol for this year तो यह बहुत बड़ा number है कि 1 billion dollar की जो loot है जो hacking है यहाँ पे हुई है North Korea के जो hackers है उनकी तरफ से next update की बात करें तो Shiba Inu का जो burn rate है वो एकदम से उचल पड़ा है अगर आप देखेंगे 83 million tokens जो है last 24 hour में burning का data यहाँ पे दिख रहा है हमको लेकिन burn rate भी अगर आप देखेंगे तो 416% जो है यहाँ पे उचल चुका है और यह कुछ इस time पे Shiba Inu का burning का data और burn rate यहाँ पे च stable coin है और अगर आप इसका price देखेंगे पिछले 7 days का 24 hour का भी अगर आप देख लें 0.91 पे चल रहा है अपने पैग से जो है यहाँ पे नीचे आ चुका इस time पे और HUSD जो stable coin है वो हुआ भी का ही stable coin है ठीक है और यह भी अपने पैग से जो है डीपैग हो चुका है और लगातार coins डीपैग हो रहे हैं अभी रीसेंटली 6 जो है यहाँ पे HUSD का डीपैग हम को देखने को मिल रहा है नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वह है कारडायनो को लेके कारडायनो रीच इस बुलिश माइल स्टोन इन पॉजिटिव सेंटिमेंट्स और अगर आप देखेंगे यहाँ पे जल्दी ही जो कारडायनो को सबसे बड़ी चीज होने वाली है वह यह है कि वैसल हाड़ फोक होने वाला है और कारडायनो के सेंटिमेंटली सेंटिमेंट्स आर बिल्दिंग अप इन दे एपसेंस ओफ जो इवेंट्स है यहाँ पर कोई इवेंट नहीं है अभी और एक जो बड़ा इवेंट है वह वैस इन दे पास्ट मन्थ एक सबसे जरूरी चीज है एडिये का इस टाइम पे जो इवेंट होने वाला जो एक जरूरी चीज है वही प्राइस को वन डॉलर तक लेके जा सकती है और वह है वैसल हाड़ फोक और इस मन्थ के एंड तक आई ही जाना चाहिए क्योंकि दो बार डिल जो 0.5 के सम्थिंग जो भी चल रहा है वो वन डॉलर का भी लेवल टच कर सकता है हाड़ फोक के बाद लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वह है साउथ एफ्रिकन रिजर्व बैंक इनकरेज फ्रेंडली बिहेवियर विद क्रिप्टो तो यहाँ पर आप दे दखेंगे रिजर्व बैंक ओफ साउथ ऐफ्रिका ने आपे जो फ्रेंडली बिहेवियर क्रिप्टो असथ रखने का यहाँ पर एक सजेशन दिया है और मतलब अगर आप देक देखेंगे रिजर्व बैंक ओफ साउथ अफ्रिका सेंट और सेंट गायड्लान्स चीट सुच एक्टिविटीज एंड एंक्रेजिंग बैंक्स नॉट टू कट ओल टाइज विद क्रिप्टो करेंसी तो क्रिप्टो करेंसी के जो क्लाइंट से जो यूजर से हैं उनके साथ कट ओफ करने के बजाए जो फ्रेंडली बिहेवियर है वो यहां पे रखना चाहिए यह मानना है रिजर्व बैंक ओफ साउथ आफ्रीका का ठीक है तो कहीं न कहीं फ्रेंडली बिहेवियर निकल के आया है साउथ आफ्रीका के सेंट्रल बैंक की तरव से ठीक है तो यही कुछ क्रिप्टो करेंसी नियूज एंड अपडेट सी आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ कर लेना आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई